Hello friends, welcome to Israfil study. तो आज हम लोग bahupad ka bhag करना सीखेंगे। हमने यहाँ तीन अलग-अलग क्वेश्चन लिया है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आप bahupad ka bhag अच्छे तरीके से समझ सके। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक है x की पावर पाँच प्लस चार एक्स की पावर चार प्लस तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस नौ भागे एक्स स्क्वायर। तो हम एक्स स्क्वायर से इन सभी bahupad में भाग देंगे। तो देखिए इसका हल। तो हम इसे क्या करेंगे कि जिस प्रकार हम सिंपल भाग करते हैं उसी प्रकार हम इसे भाग करेंगे, यानी हम एक्स स्क्वायर से इसे भाग देंगे। तो पहले हम यहाँ एक्स स्क्वायर को इस प्रकार लिख लेते हैं। तो एक्स स्क्वायर से हम इसमें भाग देंगे तो हम इसे भाग के सिंबल में लिख लेते हैं। तो बीच में हम यहाँ लिखेंगे एक्स की पावर पाँच प्लस चार एक्स की पावर चार प्लस तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस नौ। तो इसमें हम भाग देंगे एक्स स्क्वायर से। तो हमने इस क्वेश्चन को इस प्रकार भाग के रूप में लिख दिया। हम इसी प्रकार सिंपल भाग करते हैं। अब देखिए bahupad ka bhag करने का कॉन्सेप्ट, हम यहाँ चर और अचर वाली संख्या का भाग कर रहे हैं, इसी को हम कहते हैं bahupad ka bhag। तो इसका भाग करने का कॉन्सेप्ट ये है कि जब भी हम bahupad ka bhag करेंगे, यहाँ जो ये बीच में पद है ना, इसका पहला पद देखेंगे और यहाँ जो हमारा भाजक है यहाँ बाहर में, इसका पहला पद देखेंगे, दोनों को तुलना करेंगे। तो यहाँ देखिए इसका पहला पद क्या है, x की पावर पाँच, और यहाँ क्या है इसका पहला पद x की पावर दो। तो हम अब यहाँ क्या करेंगे कि ये जो एक्स स्क्वायर है ना, इस एक्स स्क्वायर में हम कितना से गुना करें कि ये x की पावर पाँच आ जाए, ताकि हम इसे माइनस कर कर पूरा पूरा हटा सके। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ जो एक्स स्क्वायर है इसमें हम कितना से गुना करें कि x की पावर पाँच आ जाए। तो यहाँ देखिए यहाँ क्या है एक्स स्क्वायर और हमें लाना है x की पावर पाँच। तो हम इस एक्स स्क्वायर में कितना से गुना करेंगे तो x की पावर पाँच होगा। तो हम यदि x की पावर तीन से गुना करेंगे तो x की पावर पाँच हो जाएगा, घटांक के नियम अनुसार दो प्लस तीन पाँच।
तो यहाँ ध्यान दीजिए, हमने इस एक्स स्क्वायर में कितना से गुना किया है, एक्स क्यूब से। तो हम इस एक्स क्यूब को यहाँ लिखेंगे भागफल में, प्लस एक्स क्यूब से गुना किया है तो लिखेंगे यहाँ एक्स क्यूब, ठीक है। एक्स क्यूब से एक्स स्क्वायर में गुना करेंगे तो क्या होगा, एक्स की पावर पाँच, ठीक है। अब यहाँ देखिए भाजक में सिर्फ एक ही संख्या है तो हम एक ही संख्या में एक्स क्यूब को गुना करेंगे। तो हमने यहाँ इस दोनों को गुना कर कर लिख दिया। अब क्या करते हैं भाग में, इसके बाद हम घटाते हैं, तो घटा लेते हैं तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे। तो देखिए यहाँ प्लस एक्स की पावर पाँच माइनस एक्स की पावर पाँच, तो ये हमारा माइनस प्लस में कट जाएगा। तो यहाँ देखिए इसका पहला पद पूरा पूरा कट गया। अब जो बाकी रह गया है उसे हम नीचे उतारेंगे। तो यहाँ बाकी रह गया दोस्तों चार एक्स की पावर चार प्लस तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस नौ, ठीक है। अब फिर से देखिए ये हमारा सभी बहुपद है, तो यहाँ भी हम इसका पहला पद देखेंगे। तो यहाँ अब इसका पहला पद है चार एक्स की पावर चार। तो फिर से हम इस एक्स स्क्वायर में कौन सी संख्या से गुना करें कि चार एक्स की पावर चार आ जाए, ताकि हम इसे भी हटा सके। तो दोस्तों यहाँ क्या है, एक्स स्क्वायर है और हमें लाना है गुना कर कर चार एक्स की पावर चार। तो यदि हम एक्स स्क्वायर में चार एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो क्या होगा, चार एक्स की पावर चार, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर गुना करेंगे एक्स की पावर चार, फिर चार से गुना करेंगे तो क्या होगा, चार एक्स की पावर चार। तो यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर में हमने कितना से गुना किया है, चार एक्स स्क्वायर से। तो हम यहाँ लिखेंगे प्लस चार एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर में गुना करेंगे तो क्या होगा, चार एक्स की पावर चार। तो यहाँ एक ही संख्या है तो एक ही संख्या में हम गुना करेंगे। अब क्या करेंगे, इसे घटाएंगे। तो यहाँ है प्लस चार एक्स की पावर चार माइनस चार एक्स की पावर चार, तो ये हमारा माइनस प्लस में कट जाएगा। अब फिर से क्या करेंगे, जो बच गया उसे हम नीचे उतारेंगे। तो यहाँ बाकी हो जाएगा तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस नौ, ठीक है। तो फिर से देखिए इसका पहला पद क्या है, तीन एक्स क्यूब। तो यहाँ भी हम इसे हटाएंगे। तो इसके लिए हम इस एक्स स्क्वायर में कौन सी संख्या से गुना करें कि तीन एक्स क्यूब हो जाए। एक्स स्क्वायर है और हमें लाना है तीन एक्स क्यूब, तो हम इसमें तीन एक्स से गुना करेंगे तो तीन एक्स क्यूब हो जाएगा। तो हमने यहाँ कितना से गुना किया है, प्लस तीन एक्स से, तो यहाँ भागफल में लिखेंगे प्लस तीन एक्स, ठीक है। तो प्लस तीन एक्स से एक्स स्क्वायर में गुना करेंगे तो तीन एक्स क्यूब। अब इसे हम घटाएंगे तो यहाँ माइनस का चिन्ह लगाएंगे तो ये दोनों प्लस माइनस में कट जाएगा, यहाँ क्यूब होगा, ठीक है। अब हम फिर से क्या करेंगे कि यहाँ जो बच गया उसे नीचे उतारेंगे, तो यहाँ बाकी हो जाएगा अब सात एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस नौ। तो फिर से देखिए यहाँ क्या है, सात एक्स स्क्वायर, तो इसे भी हटाएंगे। तो इसके लिए हम इस एक्स स्क्वायर में कितना से गुना करेंगे कि सात एक्स स्क्वायर आ जाए। एक्स स्क्वायर है तो यदि हम इसमें सात से गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा, सात एक्स स्क्वायर। तो अब हम भागफल में लिख लेते हैं, हम कौन सी संख्या से गुना कर रहे हैं, प्लस सात से, तो यहाँ लिखेंगे प्लस सात, प्लस सात से एक्स स्क्वायर में गुना करेंगे तो सात एक्स स्क्वायर। अब इसे हम घटाएंगे तो यहाँ देखिए प्लस सात एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स स्क्वायर, ये दोनों कट जाएगा माइनस प्लस में, तो यहाँ फिर से क्या बाकी हो जाएगा, छः एक्स प्लस नौ। अब यहाँ ध्यान दीजिए इसका पहला पद क्या है, छः एक्स है, तो हम अब छः एक्स को नहीं हटा सकते हैं क्योंकि यहाँ देखिए एक्स की पावर दो है और यहाँ एक्स की पावर एक है। हम एक्स की हम एक्स स्क्वायर में छः से गुना करेंगे तो क्या होगा, छः एक्स स्क्वायर होगा, लेकिन हमें लाना है सिर्फ छः एक्स। तो यहाँ एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर में किसी भी संख्या से गुना करेंगे तो छः एक्स नहीं आएगा, छः एक्स स्क्वायर आएगा लेकिन छः एक्स नहीं आएगा, तो इसीलिए इसका इतना ही हल होगा। तो दोस्तों छः एक्स प्लस नौ हो जाएगा शेषफल रिमाइंडर, ठीक है। और ये जो एक्स क्यूब प्लस चार एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस सात है, ये हो जाएगा हमारा भागफल, ठीक है। तो इस प्रकार हम बहुत ही आसानी से कॉन्सेप्ट से bahupad ka bhag करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर दो देखिए, क्वेश्चन है एक्स क्यूब प्लस छः एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस आठ भागे एक्स प्लस दो। तो हम यहाँ एक्स प्लस दो से इन सभी bahupad में भाग देंगे। तो देखिए इसका हल, यहाँ भी हम इसे भाग के सिंबल में लिख लेते हैं, यानी हम x प्लस दो से किसमें भाग देंगे, एक्स क्यूब प्लस छः एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस आठ में।
तो bahupad का भाग देने का कॉन्सेप्ट क्या है, हम इसका पहला पद और यहाँ भी इसका पहला पद देखेंगे। तो यहाँ इसका पहला पद है एक्स क्यूब, तो इसे हटाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ जो इसका पहला पद है एक्स, इस एक्स में हम कितना से गुना करें कि एक्स क्यूब हो जाए। तो यदि हम एक्स में दोस्तों एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो हमारा ये एक्स क्यूब हो जाएगा। तो हमने एक्स स्क्वायर से गुना किया है तो यहाँ लिखेंगे एक्स स्क्वायर। तो गुना करने पर क्या आया है, एक्स क्यूब। अब यहाँ ध्यान दीजिए, इसमें भाजक क्या है, एक्स प्लस दो, तो यहाँ दो भी है तो दो में भी हम एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो क्या होगा, प्लस दो एक्स स्क्वायर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एक में सिर्फ x था इसीलिए हमने x में गुना कर दिया था, लेकिन यहाँ प्लस दो है तो इसमें भी गुना करेंगे। तो यहाँ हमने गुना कर कर लिख दिया। अब क्या करेंगे, इसे हम घटाएंगे तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे, प्लस है तो क्या होगा, माइनस, क्योंकि हम माइनस कर रहे हैं। तो देखिए plus x cube minus x cube cut जाएगा। अब यहाँ है प्लस छः एक्स स्क्वायर और ये माइनस दो एक्स स्क्वायर, प्लस नहीं है माइनस है, तो घटाएंगे तो क्या होगा, चार एक्स स्क्वायर और बाकी रह जाएगा ऊपर बारह एक्स और ये प्लस आठ। ठीक है, तो यहाँ देखिए फिर से इसका पहला पद क्या है, चार एक्स स्क्वायर, तो इसे हम हटाएंगे। तो इसके लिए हम इस x में कितना से गुना करें तो चार एक्स स्क्वायर आ जाए। तो हम यदि x में चार एक्स से गुना करेंगे तो क्या होगा, चार एक्स स्क्वायर। तो हम यहाँ प्लस चार एक्स से गुना करेंगे तो लिख लेते हैं भागफल में, तो चार एक्स से एक्स में गुना करेंगे तो चार एक्स स्क्वायर प्लस दो है तो इसमें भी हम गुना करेंगे, चार एक्स से दो में गुना करेंगे तो क्या होगा, चार दूना आठ गुने एक्स। अब क्या करेंगे, इसे हम घटाएंगे तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे, प्लस है तो माइनस चिन्ह हो जाएगा, यदि माइनस होता तो प्लस, क्योंकि प्लस माइनस माइनस, तो प्लस चार एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स स्क्वायर कट जाएगा माइनस प्लस में। यहाँ है प्लस बारह एक्स माइनस आठ एक्स, घटाएंगे क्या होगा, चार एक्स, बारह में से आठ घटाएंगे तो चार एक्स और ये बाकी रह जाएगा प्लस आठ। अब यहाँ देखिए इसका पहला पद चार एक्स है, तो हम यहाँ फिर से चार एक्स को हटा सकते हैं। क्यों हटा सकते हैं, क्योंकि यहाँ भी एक्स की पावर एक है और यहाँ भी एक्स की पावर एक है, दोनों का पावर सेम है तो हम हटा सकते हैं। तो यहाँ चार एक्स है तो हम इस एक्स में कितना से गुना करेंगे तो चार एक्स होगा, तो हम एक्स में यदि चार से गुना करेंगे तो क्या होगा, चार एक्स। तो हम लिख लेते हैं यहाँ प्लस चार, प्लस चार से हम चार एक्स में एक्स में गुना करेंगे तो चार एक्स दो है तो, तो हम दो में भी चार से गुना करेंगे तो क्या होगा, प्लस आठ, चार दूनी आठ। अब घटाएंगे तो प्लस चार माइनस चार कट जाएगा, इसी प्रकार प्लस आठ माइनस आठ ये भी कट जाएगा, तो शेषफल क्या बाकी रह जाएगा, जीरो। तो जीरो हो जाएगा हमारा शेषफल, ठीक है। और एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस चार हो जाएगा हमारा भागफल, ठीक है। तो इस प्रकार हम bahupad का भाग करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, क्वेश्चन है एक्स की पावर चार माइनस सात एक्स स्क्वायर प्लस एक भागे एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस एक। तो हम यहाँ इससे इस bahupad में भाग देंगे। दोस्तों आप इसे अच्छे तरीके से समझिएगा, इसके लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी है। कैसे, तो देखिए इसका हल। यहाँ देखिए हम इससे इसमें भाग देंगे, तो पहले हम यहाँ इसे लिख लेते हैं। हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस एक, ये क्या है हमारा भाजक है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ क्या है कि पावर घटते क्रम में है, एक्स की पावर दो, यहाँ है एक्स की पावर एक और यहाँ कुछ नहीं है तो एक्स की पावर जीरो, तो दो एक जीरो इस प्रकार घट रहा है। और यहाँ देखिए भाज्य क्या है, एक्स की पावर चार, ठीक है, माइनस सात एक्स स्क्वायर प्लस एक। अब यहाँ देखिए यहाँ क्या है, एक्स की पावर चार, एक्स की पावर दो और यहाँ एक्स की पावर जीरो है, लेकिन यहाँ एक्स की पावर तीन नहीं है, यानी ये हमारा गायब है, इसमें नहीं है। तो देखिए हम इसे किस प्रकार भाग करेंगे। तो यहाँ भी दोस्तों सेम कॉन्सेप्ट है कि हम इसका पहला पद देखेंगे और इसे हम हटाएंगे। तो यहाँ है एक्स की पावर चार और यहाँ है इसका पहला पद एक्स स्क्वायर, तो हम एक्स स्क्वायर में कितना से गुना करेंगे तो चार एक्स स्क्वायर होगा। तो हम यहाँ यदि एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो चार एक्स स्क्वायर होगा, ठीक है। तो लिख लेते हैं, सॉरी एक्स की पावर चार होगा, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर में गुना करेंगे तो एक्स की पावर चार, तो भागफल में हम लिख लेते हैं एक्स की पावर दो से गुना करेंगे तो क्या होगा, एक्स की पावर चार, ठीक है। अब देखिए यहाँ भाजक एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस एक है, तो हम इस तीनों में इस एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे। तो एक्स स्क्वायर में गुना कर दिया, अब हम तीन एक्स में एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे, तीन एक्स में एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो क्या होगा, तीन एक्स क्यूब, एक्स से एक्स स्क्वायर में गुना करेंगे तो तीन एक्स क्यूब होगा। तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ हमारा भाज्य में एक्स क्यूब वाला कोई बहुपद नहीं है, तो हम क्या करते हैं, इसे साइड में लिख लेते हैं यहाँ प्लस तीन एक्स क्यूब कर कर, ठीक है। एक्स स्क्वायर से तीन एक्स में गुना करेंगे तो प्लस तीन एक्स क्यूब। तो यहाँ भाज्य में कहीं नहीं था तो हमने इसे अलग करके लिख दिया, बाद में हम इसे नीचे उतार लेंगे। तो हमने यहाँ इस दोनों में कर लिया। अब प्लस एक में भी एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो क्या होगा, प्लस एक्स स्क्वायर। यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर वाला पद है, दोनों समान है, इसीलिए हमने इसके नीचे लिख दिया। ये असमान था इसीलिए हमने इसे साइड में लिख दिया। अब क्या करेंगे, इसे हम घटाएंगे तो यहाँ माइनस चिन्ह लगाएंगे, प्लस है तो माइनस, और यहाँ भी माइनस चिन्ह लगाएंगे क्योंकि यहाँ ये भी हमारा गुना कर कर आया है, तो हम इसे घटाएंगे तो माइनस का चिन्ह प्रयोग करेंगे। तो आप देखिए एक्स की पावर चार माइनस एक्स की पावर चार कट जाएगा प्लस माइनस में। यहाँ है माइनस सात x square minus x square, तो माइनस माइनस प्लस चिन्ह माइनस का, तो माइनस आठ एक्स स्क्वायर होगा। तो अब यहाँ ध्यान दीजिए, जब भी हम बहुपद का भाग करेंगे तो हम चर वाली संख्या को घटते क्रम में लिखेंगे। यहाँ x की पावर अधिकतम क्या है दो, और यहाँ है अधिकतम तीन, तो पहले हम इसे लिख लेते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस तीन एक्स क्यूब, माइनस तीन एक्स क्यूब बाकी रह गया। अब हम एक्स स्क्वायर वाले पद को लिख लेते हैं, तो माइनस सात एक्स स्क्वायर माइनस एक एक्स स्क्वायर क्या होगा, माइनस आठ एक्स स्क्वायर। अब यहाँ देखिए प्लस एक भी है बाकी, तो इसे हम नीचे उतार लेते हैं। अब इसका पहला पद क्या हो गया, माइनस तीन एक्स क्यूब, तो हम इसे हटाएंगे। तो इसके लिए हम इस एक्स में कितना से गुना करेंगे तो हमारा माइनस तीन एक्स क्यूब होगा। तो यदि हम एक्स स्क्वायर में माइनस तीन एक्स से गुना करेंगे तो ये तीन माइनस तीन एक्स क्यूब हो जाएगा। तो हम कितना से गुना करेंगे, माइनस तीन एक्स से। माइनस तीन एक्स से एक्स स्क्वायर में गुना करेंगे तो क्या होगा, माइनस तीन एक्स क्यूब। अब हम माइनस तीन एक्स से प्लस तीन एक्स में भी गुना करेंगे क्योंकि ये भी हमारा भाजक है, तो गुना कर लेते हैं। प्लस माइनस गुना करेंगे माइनस तीन से तीन में गुना करेंगे तीन तिया नौ, एक्स से एक्स में गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस एक में भी माइनस तीन एक्स से गुना करेंगे तो क्या होगा, माइनस तीन एक्स। गुना कर दिया। अब हम क्या करेंगे, घटाएंगे, तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे। तो यहाँ देखिए पहले से माइनस है तो फिर माइनस करेंगे प्लस, यहाँ भी फिर माइनस करेंगे प्लस, यहाँ भी फिर माइनस करेंगे तो प्लस होगा। क्यों प्लस होगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है इसीलिए।
तो यहाँ माइनस तीन एक्स क्यूब प्लस तीन एक्स क्यूब कट जाएगा, माइनस आठ एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स स्क्वायर, तो घटाएंगे क्या होगा एक एक्स स्क्वायर, और यहाँ बाकी हो जाएगा हमारा प्लस तीन एक्स और ये प्लस एक, ठीक है। यहाँ ऊपर में एक्स वाला पद नहीं था इसीलिए हमने इसे अलग कर दिया। तो हमने घर तो हमने यहाँ बढ़ते क्रम में पहले इसे फिर इसे और लास्ट में प्लस एक को लिख दिया। अब हम फिर से इसका पहला पद देखेंगे तो इसका पहला पद है एक्स स्क्वायर और यहाँ भी है एक्स स्क्वायर, दोनों का घात सेम है तो हम इसे हटा सकते हैं। तो इसके लिए हम इस एक्स स्क्वायर में कितना से गुना करें कि एक्स स्क्वायर हो जाए, तो एक्स स्क्वायर ही हमें लाना है गुना कर कर एक्स स्क्वायर में। तो हम इसमें यदि एक्स से गुना करेंगे तो क्या होगा, एक्स स्क्वायर ही होगा। तो हम कितना से गुना कर रहे हैं, प्लस एक से, तो प्लस एक को हम भागफल में लिखेंगे। एक से एक्स स्क्वायर में गुना करेंगे एक्स स्क्वायर, प्लस तीन एक्स में एक से गुना करेंगे तो प्लस तीन एक्स, प्लस एक में एक से गुना करेंगे एक। हमने इसे गुना कर दिया। अब हम क्या करेंगे, इसे घटाएंगे तो माइनस का चिन्ह प्रयोग करेंगे। अब देखिए plus x square minus x square cut जाएगा, इसी प्रकार प्लस तीन एक्स माइनस तीन एक्स कट जाएगा, इसी प्रकार प्लस एक माइनस एक कट जाएगा, तो कुछ नहीं बचेगा, तो कुछ नहीं बचेगा तो क्या लिखेंगे जीरो, तो जीरो हो जाएगा दोस्तों शेषफल, ठीक है। और एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस एक भागफल हो जाएगा। तो इस प्रकार हम इस टाइप के bahupad ka bhag करते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए।